मित्रों, बुद्ध ग्रह सरवादिक शुब ग्रहों में से एक है इसे वानिज, मैत्री, साथ बसात में सम्मन्नों का स्वामी माना जाता है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि मेश से लेकर मीन राशी वाले कि कैसे बुद्ध बनाएगा जोड़ी बुद्भार पर वाईए जानते हैं आपका राशी फल्बे कैसे बनेगी आज किस राशी की जोड़ी बुद्ध बार के दिन मित्रों नमस्कार, मैं आपका अपना, आपका अजीज, आपका कमल नंदलाल और मैं लेकर आए हूँ आप सभी के लिए पंजाब केसरी के नए यूट्यूब चैनल कुंडली टीवी का खास शोव आपका राशी फल्बे इस शोव के जरीए हम रोज आपके जीवन से जुड़ी सटीक जानकारी देनी की कोशिश करते हैं तो आईए चलते हैं और शुरू करते हैं सिलसला राशी फल्का और सब सब पहले बात करेंगे मेश राशी की मेश यानि कि Aries आज का दिन Aries सर्प्राइज से भरा रह सकता है ओफिस में बॉस की तरफ से आज आपको गिफ्ट भी मिल सकता है बच्चों से गुड निउज भी मिल सकती है और बिजनेस में भी सक्सेस मिल सकती है आज कहीं बहर घूमने फिरने भी जा सकते हैं और किसी नए काम की शुरुवात भी कर सकते हैं आज के लिए आपका लखी कलर रहेगा रेड और लखी नमबर रहेगा फाइफ बात करेंगे टॉरस यानि कि वरिश की आज दिन खुशियों से भरा रहेगा पिता से कोई गिफ्ट मिलने वाले हैं लाइफ पार्टनर का पुरा सपोर्ट रहेगा और उनका प्यार भी मिलेगा दोस्तों की सलहा से काम में सक्सेस भी मिलेगी अचानक कहीं से गुड निउस भी मिल सकती है पार्टनर के सलहा लिए बिना कोई बड़ा फैसला ना ले आज के लिए आपका लखी कलर है वाइट और लखी नमबर है सेबन बात करेंगे मिथन राशी की यानी जेमिनाए की जेमिनाए आज नौकरी में बड़े अधिकारियों से मुलाकात हो सकती है नई उजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं आज फाइदा ही फाइदा होने वाला है आचाना कहीं से गुड नियूस भी मिल सकती है आज अपनी चीज़ों को ध्यान से संभाल कर रखें बिसनेसमेन के लिए समय बहुत अच्छा है अपने मन की बात लोगों से शेयर करें उनकी सलहा से काम में और भी ज़्यादा होगा आज के लिए आपका लखी कलर है स्काई ब्लू और लखी नमबर है टू बात करेंगे करकराशी की यानि की कैंसर की कैंसेरियन्स आज आप उत्साह से भरे रहेंगे आफिस का काम छोड़कर बच्चों के साथ पिकनिक पर भी जा सकते हैं नए लोगों से आपकी दूस्ती भी हो सकती हैं शुप्तकों से आपको साधान रहनी के जरूरत है बिजनेस पार्टनर से थोड़ा अलट रहें बड़ा नुकसान हो सकता है आपका सामाजिक दाइरा भी बढ़ सकता है आज के लिए आपका लखी कलर है औरेंच और लखी नंबर है फोर अब बात करेंगे सिंग राशी की यानि की लियो की लियंस आज आपके दूर दरा से महमानों का आगबन हो सकता है पूरे दिन भर आप बिजी रह सकते है शाम को पूरी फैमिली के साथ कहीं घूमने का प्लान भी बन सकता है आफिस में बहुत से काम को लेकर तारीफ भी मिल सकती है आज जिस से आपके मन में एक्साइट्वेंट भी बनी रहीगी आपको और आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नमबर है एट बात करेंगे कन्या राशी यानि के वर्गो की वर्गो आप काफी रॉमेंटिक मूड में रह सकते हैं आज तूर पर जाने का प्रोग्राम भी बन सकता है बच्चे खेल कूद में अपना समय बिताएंगे बिजनस के सिलसले में बाहर ट्रैवल भी कर सकते हैं ये ट्रैवल आपको बहुत लाबदाइक साबित होगी आपके बिजनस में बड़ोती भी होगी आज के लिए आपका लखी कला है येलो और लखी नंबर है सिक्स अब बात करेंगे तुला यानि की लिबरा की लिबरंस आज स्टूडन्स के लिए बेहत खास दिन है आपकी मेहनत रंग लाएगी हर काम में सफ़लता मिलेगी शाम को लाइफ पार्टनर के साथ डेट पर भी जा सकते हैं किसी नए काम की नीव रखने से पहले बड़े बुजर्गों का आशिरवाद जरूर ले अगर घर याँ जमीन खरीदने के सोच रहे हैं तो दिन आज बहुत अच्छा है आज आपके लिए लखी कलर है पीछ और लखी नमबर है नाइन बात करेंगे स्कॉर्पियो की यानि के वरिश्ची कराशी की स्कॉर्पियंस धार में कामों में आज बिस्त रहेंगे काम कराने में थोड़ा पैसा खर्च हो सकता है लाइफ पार्टनर आपकी हर काम में बदब करेगा आज के लिए आपका दिन खुशनुमा बीतेगा माता पिता का आशिरवाद लेकर नया प्रोजेक्ट शुरू करें फ्यूचर में काम में बड़ी सफलता मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है ब्लू और लखी नंबर है सिक्स बात करेंगे धनू राशी यानि सजिटेरियंस की लिए सजिटेरियंस बिजनेस में हाट डालने से पहले अच्छी तरह सोच विशार ले आज विपरीत बरस्तितियों का सफलता से सामना कर पाएंगे प्रॉपर्टी खरीदने से आपको फाइदा होगा परिवार के साथ समय बिताएंगे और स्टूडिंट्स का पढ़ाई में मन भी लगेगा बसाथ थोड़ा सा एमोशनल रहेंगे और साथ बसाथ सम्मान आपको सम्माज में प्राप्त भी होगा आज के लिए आपका लखी कलर है सी ग्रीन और लखी नंबर है एट बात करेंगे केप्रिकॉन यानि मकर राशी की केप्रीज आपके विदेश यातरा के योग बन रहे हैं यादि आप विदेश से सम्मंदित कोई बिजनेश शुरू करना चाहते हैं तो उस सम्मंद में आज बड़े फैसली लेने का दिन है भाई भेनों से पूरा सपोर्ट मिलेगा इस राशी की लेडीज सोशल वोर्प में आगे रहेंगी आपकी सेहत अच्छी बनी रहेंगी नए पार्टनर मिलने के आसार भी बन रहे हैं आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नंबर है सविन अब बात करेंगे कुम्भराशी की यानि अक्वाइरियस की अक्वाइरियन्स लाइफ पार्टनर से आपको गिफ्ट मिलने के यूग बन रहे हैं वर्क प्लेस पर साथानी बरतने की जरूरत है अपना काम पूरी जिम्मेदारी के साथ पूरा करें बिजनिस में नए संजोते हो सकते हैं आज आपके घर महमान भी आ सकते हैं और एक खास बात और विरोधियों की अंदे की बिलकुल ना करें आज के लिए आपका लखी कलर है मजेंटा और लखी नमबर है थ्री आगे बढ़ते हैं बारवी राशी मीन की और यानि पाइसेंस आज आप सामाजे काम में हिस्सा ले पाएंगे बच्चे मौजबस्ती में अपना समय बिताएंगे इस राशी की लेडीज को बाचीत के दौरान थोड़ा सा अलर्ट रहने की ज़र्वत है छोटी बात पर कोई नाराज हो सकता है इसलिए थोड़ा सा जबान पर लगाम रखें उनसे अपने जो कलीक्स हैं उनसे फ्रेंडली बिहेवर दिखाएं जिस काम में हाट डालेंगे आज इसमें सफलता ज़रूर मिलेगी लेकिन शत्रों से दूरी बनाकर ज़रूर रखें आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वा और लखी नमबर है वन तो दोस्तों आज के लिए बस इतना हैं कल फिर आपसे मुलाकात होगी आपका भवशें बताने के लिए आपके राशी का भवशें बताने के लिए तब तक के लिए कमल न अंदलाल को अजघ Smith हो मंगल मैं हूँ इसी के साथ ही एक ऊफास बात हाँ अगर आप किसी प्रॉब्लम में हैं किसी परेशानी में हैं जिसका आपको हल नहीं मिल पा रहा है तो जो आप वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे कमेंट बॉक्स में अपना फोन नंबर लिखिए अपनी बर्थ डिटेल्स लिखिए मैं आपको सीधे समपर करूँगा और सबसे जरूरी बात हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब और शेयर करना बिलकुल भी ना भूले नमस्कार